बुर्हानपूर जिले के प्राचीन स्वामी नारायन मंदिर में धंतेरस के दिन माता लक्षमी जी के चरणों में दर्सन करने पर भक्तों की हर तरह की मनुकामनाय पूरी होती है। मंदिर के कथा वाचक श्रास्तरी चिंतर ने प्रियदास जी ने कहा कि इन चरणों के दर्सन का अत्यधिक महत्म है क्योंकि केबल ब्रहानपूर में ही धंतेरस की दिन माता लक्षमी के चरणों के दर्सन होती है। पुरहनपूर में पूरे वर्ष भर में माता जी के पेर रहके हुए रहते हैं। लेकिन धंतेरस का एक मात्र दिन ऐसा होता है कि जिदिन उनके पेरों के चरण के दर्सन सभी विक्तों को होते हैं। और ऐसा कहा गया है कि आज के दिन जो भी मा लक्षमी के दर्शन होते हैं। माता जी तो चरण हमेशा धके हुए रहते हैं साड़ी से। लेकिन आज के दिन माता जी के चरणों के लक्षन होते हैं। और माता जी की क्रुपा सब के ओकर बरस्ती हैं। दन के रखे तो दन की भी विशेष पूजा की जाती है। और लक्षमी जी है तो उनके अंदर ही तो भी धन भी लक्षमी का पते पता है। इसलिए कि चरणों के दर्शन के दर्शन करता है।